Good morning students, आज मैं आप लोगों को वर्ण पढ़ाने जारेंगे वर्ण क्या है? यानि वर्ण किसे कहते हैं? ठीक है? वर्ण के वारे में जानेंगे कि वर्ण क्या है? वर्ण उस मुल ध्वनी को कहते हैं जिसके खंड या टुकरे नहीं किये जा सकते हैं उसे हम वर्ण कहते हैं ठीक है? जैसे औ, इ, ख, ग, इत्याती अब पढ़ेंगे कि वर्ण को कितने भागों में बाटा ग्या है? वर्ण दो पड़कार के होते हैं पहला स्वर्वर्ण, दूसरा व्यन जन्वर्ण ठीक है? स्वर्वर्ण क्या होता है? इस चीज़ को जानेंगे? स्वर्वर्ण किसे कहते हैं? स्वर्वर्ण में कितने वर्ण होते हैं? ठीक है? स्वर्वर्ण उसे कहते हैं जिसका उचारन किसी दूसरे वर्ण की सहायता के बिना किया जाता है उसे हम श्वरवर्ण करते हैं जैसे ओ, आ, ए इत्यादी ये सब क्या हो गया? स्वरवर्ण ठीक है स्वरवर्ण में ओ, आ, ए ये सबाते हैं ठीक है इसके उचारन में कंट, तालू का प्रियोग किया जाता है जैसे ओ, आ, इ ए, उ, र, ए, ए, ओ, आ, ओ, आ, ये सब स्वरवर्ण के अप्छर हैं ठीक है स्वरवर्ण में आते हैं ये तोटा स्वरवर्ण 11 होते हैं स्वरवर्ण के प्रकार स्वरवर्ण के भी प्रकार होते हैं इसे भी हम तीन भाग में बाटे हैं ठीक है पहला हर स्वर, दूसरा दिर्ख्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् यह word हो गया हर स्वर, दिर्ग स्वर, दिर्ग स्वर में हर स्वर से दुबूना टाइम लगता है, यानि दुबूना समय लगता है, ठीक है, जैसे आ, E, O, A, E, O, O, ये साथ वर्ड जो हो गए, वो हो गए आपके दिर्ख स्वर, ठीक है, इसमें दुगुना टाइम लगता है, ठीक है, इसको बोलने में हम हर स्वर से दुगुना समय लगाते हैं, ठीक है, प्लूत स्वर, प्लूत स्वर को बोलने में हर स्वर की तीन गुना समय लगता है, ठीक ये पुलूच की पहचान है ये बीच में जो आप डॉग की तरह जो देख रहे हैं ये चिन ही बताता है कि हर स्वर से इसमें तीन गुना समय लगता है इसमें भी वही डॉग की जो दिख रहा है वो तीन गुना समय लेता है ठीक हर स्वर से अयोगवा अंग और अख को कहा जाता है अंग अनुश्वार होता है अख विशर्ग होता है अख को हम विशर्ग करते हैं ये तो न स्वर्वर्ण है न व्यंजन वर्ण ठीक है इसको हम किसी में भी नहीं रखते हैं ये अत्रीक्त वर्ण है ठीक है ये जो है व्यंजन के मदद से बनता है और ये भी व्यंजन के मदद से बनता है ठीक है अब हम व्यंजन वर्ण बताएंगे ठीक है वर्ण का दूसरा वर्ण को दो भाग में बाते हैं अब ये देखिए व्यंजन वर्ण में कितने वर्ण आते हैं यह यहां तक जू हो गए आपके व्यांजन वर्ण इससे हम असफर्स व्यांजन वर्ण कहते हैं ठीक है और को से मतक यह तो असफर्स व्यांजन हो गए इसके आगे यो, रो, लो, वो, यह आपका अंतस्त व्यांजन वर्ण हो गया ठीक है तलाबेसा, मुर्धान्चा, दन्चा, हाँ यह आपका उश्म व्यांजन वर्ण हो गया ठीक है कूल मिलाकर 33 व्यांजन वर्ण होते हैं ठीक है समझ गए जिसमें और 11 स्वर वर्ण 11 प्लस 33 इसकल टू 44 वर्ण होते हैं ठीक है वर्ण माला में 44 वर्ण होते हैं ये हो गए आपके ये मूल वर्ण ठीक है इसे हम मूल वर्ण कहते हैं लेकिन लिखते हैं तो 52 वर्ण होता है ठीक है लिखते हैं तो 52 वर्ण होता है लेकिन ये ऐसे 44 वर्ण ही वर्ण में आते हैं ठीक है समझ गए बच्चे चलिए आज समात करते हैं पढ़ाई ये सी को आप कॉपी में लिखिए और इसे याद कीजिए ठीक है वर्ण किसे कहते है वर्ण माला किसे कहते, स्वर वर्ण क्या होता है, व्यंजन वर्ण क्या होता है, अंतस्त वर्ण क्या होता है, उस व्यंजन वर्ण क्या होता है, असपर्स व्यंजन वर्ण क्या होता है, इस सीज को आप कोपी में लिखिए, अपने आप कोशन बना करके उसका एंसर लिखिए, ठीक है धन्यवाद बज़ो ठीक है